अस्सलाम वालेकुम everyone, my name is MUHAMMAD AALI RAZA and welcome to my YouTube channel aaliverse. Urdu series में आज का हमारा टॉपिक उर्दू नसर होगा। उर्दू नसर और उर्दू नज़म जो है वो उर्दू अदब के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं pms में भी और ppsc के वन पेपर के लिहाज से भी। इसमें अक्सर आ जाता है कि पहला नावल किसने लिखा, मकतूब निगारी का आ जाता है, पहला मकतूब किसने लिखा, इसी तरह मज़मून, तंज़ मज़ाह या आप बीती किसने लिखी। तो ये डिफरेंट चीज़ें हैं, इनको कैटेगराइज किस तरह से किया गया है और इनकी डिफरेंट टाइप्स क्या हो सकती हैं और किसने जो है वो पहली चीज़ जो है उसके हवाले से लिखी, तो उनको जो है आज हम डिस्कस करेंगे। उर्दू नसर को जो है सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहले उर्दू की अगर हम बात करें तो 19वीं सदी में इसे बाकायदा तौर पर हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान का नाम दिया गया। उससे पहले भी मुग़ल दौर में जो था उर्दू को इलाके के लिहाज से डिफरेंट एरियाज़ में बोला जाता था। 18वीं सदी के इख्तिताम पर ऐसे इलाके जहाँ पे उर्दू बोली जाती थी उनको उर्दू बाज़ार या ज़बान उर्दू कहा जाने लगा। यही ज़बान आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मुख्तलिफ़ इलाकों में हिंदुस्तानी या हिंदी, दक्कनी, गुजराती और रेख्ता के नाम से भी मशहूर थी, लेकिन 19वीं सदी में वाज़ेह तौर पर इसे उर्दू ज़बान का नाम दिया गया। उर्दू जो है वो तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है और इसके मानी लश्कर या लश्कर गाह के हैं, और ये आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मुख्तलिफ़ ज़बानों से कन्वर्ट होती हुई आई है। इसमें हिंदी और इसके अलावा अरबी और फ़ारसी जो है उसका ख़ास इन्फ्लुएंस है। तो ये डिफरेंट ज़बानों का मिक्सचर है। अगर आप उर्दू को देखें तो इसमें डिफरेंट ज़बानों के अल्फाज होते हैं और इसकी यही सलाहियत और निखार है कि ये मुख्तलिफ़ ज़बानों के अल्फाज को अपने अंदर जज़ब कर लेती है। नसर जो है इसका बाकायदा आगाज़ जो है फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता से हुआ। नसर मुख्तलिफ़ जो लिखने के तरीक़ाकार होते हैं, जिस तरह किसी की कहानी लिखनी है, किसी के बारे में मज़मून लिखना है या किसी चीज़ के बारे में मुख्तसर या तफसील से कुछ लिखना है, तो उस लिहाज से हम इसको डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। उसमें अफसानवी अदब आ जाता है और गैर अफसानवी अदब आ जाता है। दास्तान, नावल, अफसाना और ड्रामा ये अफसानवी अदब होते हैं। इसके अलावा जो सवान उमरी है, आप बीती है, खाका, सफ़रनामा, मज़मून, मकतूब निगारी और तंज़ मज़ाह, ये हमारा गैर अफसानवी अदब है। तो एक एक इनको हम देखते जाएंगे, इनकी डेफिनेशन और इनकी जो मखसूस जो एग्जांपल्स हैं वो मैं आपको साथ साथ करवाता जाऊँगा। कहने की चीज़ जो होती है उसको हम दास्तान कहते हैं। मीर अमन देहलवी ने जो है वो सबसे पहले किस्सा चहार दरवेश का तर्जमा जो वो फ़ारसी से किया और बाग़ बहार लिखा था। किस्सा चहार दरवेश के बारे में कहा जाता है कि एक दफ़ा निज़ामुद्दीन औलिया जो हैं वो बीमार पड़ गया और उनके एक ख़ास मुरीद थे अमीर खुसरू, वो उनके पाँव दबाते और इन्हें एक दिलचस्प जो है वो दास्तान सुनाते गए। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो किस्सा चहार दरवेश सुनते सुनते उनकी जो है सेहत ठीक होने लगी और वो सेहतयाब हो गए। तो इसी तरह हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने भी ये दुआ की थी कि जिस बीमार को भी ये किस्सा सुनाया जाए वो ज़रूर जो है वो सेहतयाब हो जाएगा। तो इस तरह जो है वो किस्सा चहार दरवेश, उसको जो है कन्वर्ट किया गया बाद में बाग़ बहार में। इस तरह रजब अली सरवर बेग लखनवी का फ़साना अजायब और हैदर बख्श हैदरी का आराइश महफ़िल। ये जो साथ साथ मैं बता रहा हूँ ये किस किस के किस्से हैं, तो ये ppsc के वन पेपर के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कि ये आराइश महफ़िल ये किसका किस्सा है या फ़साना अजायब। इसी तरह आगे भी चीज़ें आएंगी तो वो किसने लिखी हैं या उनका जो मुअर्रिख कौन है, तो उसके लिहाज से आप इनको नोट करते जाइए, इनको याद करते जाइए। मज़हर अली विला का हफ्त गुलशन, ये भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद नावल आता है हमारे पास। नावल का जो लफ्ज़ है वो नावला, ये एक अतालवी लफ्ज़ है, उससे लिया गया है। इसके मतलब होते हैं अनोखा या अछूता। तो नावल जो है वो दास्तान के बरक्स होता है। इसमें जो है वो कहानी की बुनियाद जो है हकीकत और फितरत पर उठाई जाती है और फ़र्ज़ी ख़यालों और माफ़ूक़ुल फितरत जो ये चीज़ें हैं उनसे इज्तनाब किया जाता है। और नावल के बारे में है कि ये इसका जो मौजू होता है वो इंसान है। नावल जो है दास्तान से मुख्तसर होता है। ये एक, एक कहानी होती है जो एक हीरो के गिर्द घूमती है। उर्दू का अब इम्पोर्टेंट है, ये पहला नावल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद को कहा जाता है। पहला नावल मुरात अल अरूस है और ये शाया हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में। इसके अलावा मिर्ज़ा हादी रुसवा का उमराव जान अदा, नसीम हिजाज़ी का खाक व खून, शौकत सिद्दीकी का खुदा की बस्ती, कुर्रतुलैन हैदर का आग का दरिया, खदीजा मस्तूर का आंगन और बानो कुदसिया का राजा गिद्ध, ये सभी नावल जो हैं वो फेमस हैं। इसके बाद अफसाना आता है हमारे पास। अफसाना मुख्तसर तहरीर का नाम है जिसमें किसी वाक़े की या किरदार की लम्हे की झलक मौजूद होती है। नावल में जो है याद रखना तफसील बयान की गई होती है, लेकिन अफसाना जो है मुख्तसर होता है, क्योंकि नावल जो है किस्से कहानी बहुत बड़े बड़े होते हैं। वक्त की बचत के लिए जो है वो इसको लिखा जाता है और इसमें कहानी भी मुख्तसर होती है नावल की निस्बत। इसमें मशहूर अफसाने, अफसाना निगार हो और मंटो का नाम ना आए तो सादत हुसैन मंटो के अफसाने बहुत मशहूर हैं। इसके अलावा गुलाम अब्बास अफंदी का overcoat, overcoat I hope आप में से सभी को पता होगा। और इसके अलावा मुंशी प्रेमचंद का शिकवा शिकायत और ईदगाह, तो ये मुख्तलिफ़ अफसाने हैं जो काफ़ी मशहूर हैं। ड्रामा, ड्रामा का लफ्ज़ जो है वो ड्राव से लिया गया है। इसके मायने है अमल करके दिखाना। ड्रामा कोई भी आप देखें तो उसमें एक प्रैक्टिकल चीज़ होती है, इसमें एक स्टेज होता है और एक कहानी होती है, किरदार होता है, मुकालमे होते हैं, बातचीत होती है और बैकग्राउंड म्यूज़िक होता है। तो इस तरह से ड्रामा जो है इसका मतलब होता है अमल करके दिखाना। वाजिद अली शाह जो है वो उर्दू के पहले ड्रामा निगार हैं। अब ड्रामे की डिफरेंट किस्में भी हैं, अलमिया है, ओपरा है, मखलूत ड्रामा है, टेली ड्रामा है, तो रेड आई ड्रामा या रेडियो ड्रामा है। तो डिफरेंट कैटेगरीज हैं, लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट वो नहीं है। लेकिन मेन जो है ड्रामा, आप इसको याद रखें कि ये ड्रामा इसमें प्रैक्टिकल होता है, एक कहानी होती है, किरदारों की आपस में बातचीत होती है, बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, जिस तरह हम टीवी पे देखते हैं, तो इसको हम ड्रामा कहते हैं। वाजिद अली शाह उर्दू के पहले ड्रामा निगार हैं।
मशहूर ड्रामों की अगर बात करें तो आगा हाशिर कश्मीरी जो हैं वो मारूफ ड्रामा निगार हैं और इनके ड्रामे जो हैं असीर हिर्स, तुर्की हूर, यहूदी की लड़की और रुस्तम व सहराब जो हैं वो मशहूर हैं। आगा हाशिर कश्मीरी के ये जो ड्रामे हैं इनका वन पेपर में पूछा जा सकता है, तो ये ड्रामे इनके याद रखने हैं आपने। इम्तियाज़ अली ताज का अनारकली, हकीम शुजा का बाप का गुनाह, ये भी मशहूर ड्रामे हैं इसी तरह से। अब सवान उमरी है, सवान उमरी जो है वो हमारा गैर अफसानवी अदब है। अच्छा, अफसानवी अदब और गैर अफसानवी अदब में अगर मैं फ़र्क आपको बताऊं तो अफसानवी लफ्ज़ यानी अफसाना, किस्सा या कहानी या जिसमें मुबालगा राई हो सकती है या जो ख़याली या फ़र्ज़ी बात हो उसको हम अफसानवी अदब कहेंगे। इसी तरह अगर गैर अफसानवी की बात करें तो वो हकीकत पे होगा, उसमें अफसाना या किस्सा कहानी नहीं होगी, वो हकीकत दुनिया के करीब तरीन बात होगी। अब सवान उमरी की अगर हम बात करें तो सवानह जो है वो सानहा है, एक लफ्ज़ उससे लिया गया है और इसका मतलब जो है अहवाल या कैफियत है। सवान उमरी से मुराद है किसी शख्स की ज़िंदगी के अहवाल। अगर इसके लिए इंग्लिश में कोई वर्ड होगा तो वो होगा बायोग्राफी, यानी किसी शख्स की पैदाइश से लेके उसकी वफ़ात तक उसकी ज़िंदगी के जितने भी अहम अहम पॉइंट्स हैं उनकी तफसील जो है बयान करना, उसको सवान उमरी कहेंगे। मौलाना हाली की हयात सादी जो है वो पहली सवान उमरी है। मौलाना हाली की हयात जावेद और मौलाना शिबली नुमानी की सीरतुल नुमान, सैयद सुलेमान नदवी की हयात शिबली और इफ्तिखार अहमद सिद्दीकी की हयातुल नज़ीर जो हैं ये मशहूर जो हैं सवान उमरियाँ हैं। इसी तरह अगर मैं कहूँ कि यादगार गालिब है वो मौलाना हाली की है, तो यादगार गालिब किसकी सवान उमरी है? तो यादगार गालिब जो होगी वो मिर्ज़ा गालिब की सवान उमरी होगी। तो जो सवान उमरी अगर किसी की पूछा जाए तो ये किसकी सवान उमरी है, वो उस शख्स की बात होगी, यानी यादगार गालिब किसकी सवान उमरी होगी? मिर्ज़ा गालिब की। लिखने वाला उसका राइटर होगा, वो सवान उमरी नहीं कहलाएगा, जिसके बारे में लिखी गई होगी उसकी सवान उमरी बनेगी वो। आप बीती किसे कहते हैं? आप बीती सवान उमरी के बरक्स जो है वो ऑटोबायोग्राफी को कहते हैं, या जो शख्स ख़ुद अपनी ज़िंदगी के वाक़यात या हालात को बयान करता है वो आप बीती कहलाता है। मौलाना जाफ़र थानेसरी की काला पानी, हसरत मोहानी की कैद फ़िरंग और इसी तरह कुदरतुल्लाह शहाब की शहाबनामा, जोश मलीहाबादी की जो है यादों की बारात और मिर्ज़ा अदीब की मट्टी का दिया वो मशहूर हैं। अब इसकी मुख्तलिफ़ इकसाम हो सकती हैं आप बीती, इसमें डायरी भी लिख सकते हैं लोग, डायरी होती है या डेली के अपना रोज़नामचा लिखते हैं, वो भी आप बीती की ही जो टाइप्स हैं उसमें आ जाता है। इसके बाद खाका है। खाका का मायने जो है वो नक्शा या ढांचा है, किसी की लफ्ज़ी या कलमी तस्वीर, यानी कलम के ज़रिए किसी शख्स के बारे में लिखना या उसका स्केच बनाना। स्केच बनाना, स्केच भी इंग्लिश में कहते हैं, स्केच इंग्लिश में खाके को कहा जाता है। तो उसका स्केच बनाना यानी उसके बारे में लिखना। खाके में जो है वो किसी शख्स के मोटे मोटे जो ख़द खाल हैं उसके बारे में बयान किया होता है। अब खाके की अगर बात करूँ, जिस तरह नावल और अफसाने में फ़र्क है कि नावल जो है उसमें तफसील बयान होती है और अफसाना मुख्तसर होता है, इसी तरह सवाने उमरी और खाके में भी फ़र्क है। सवाने उमरी में किसी शख्स के बारे में लिखा गया होता है, उसकी पैदाइश से लेके उसकी वफ़ात तक, और तकरीबन सभी जो हैं वो उसके पॉइंट्स क्लियर होते हैं। लेकिन खाका जो है वो मुख्तसर होता है और उसमें मोटे मोटे खद व खाल बयान किए गए होते हैं। और क्योंकि सवान उमरी जो है वो काफ़ी तवील होती है और पढ़ने के लिए बहुत वक्त दरकार होता है, इसके बरक्स जो खाका है उसके लिए इतना टाइम दरकार नहीं होता। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग पहला खाका अपने उस्ताद के नाम जो है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ उनकी कुछ मेरे ज़ुबानी, तो उनका ये पहला खाका था। मशहूर खाकों में मौलवी अब्दुल हक की खाकों पर मबनी किताब चंद अहम असर शामिल है। सफ़रनामा, सफ़रनामा अगर हम इसका इंग्लिश में मायने देखें तो सफ़रनामा कहते हैं जो व्लॉग बनाते हैं ट्रैवलिंग का, यानी जो ट्रैवल लॉग होते हैं उसको सफ़रनामा कहते हैं। किसी सफ़र के दौरान जो हालात व वाक़यात होते हैं उनके बारे में उसका जो कलमी पहलू के ज़रिए बताना या उसके बारे में लिखना जो है वो सफ़रनामा कहलाएगा। यूसुफ़ खान कंबल पोश का अजायबात फ़रंग, इब्न इंशा का चलते हो तो चीन को चलिए, इब्न बतूता के ताक़ुब में और दुनिया गोल है, ये इब्न इंशा के बहुत मशहूर सफ़रनामे हैं। इस तरह मुस्तंसर हुसैन तारड़ का अंदलस में अजनबी। तो ये जो डिफरेंट इंपॉर्टेंट सफ़रनामे हैं ये आपने याद रखने हैं। इसी तरह मज़मून जो है, मज़मून का मायने है ज़िमन में लिया गया हुआ। बाकायदा आगाज़ इसका सर सैयद जो है उन्होंने किया और इसके लिए एक तहज़ीबुल अखलाक रिसाला है, इसका इजरा भी किया। तहज़ीबुल अखलाक रिसाले में वो बाकायदा मज़मून लिखते थे और इसका बेसिक मकसद भी यही था। आहिस्ता आहिस्ता उनके जो मुख्तलिफ़ दोस्त हैं मौलाना हाली और शिबली नुमानी, इस तरह बहुत सी टीम एक जुड़ती गई और इनकी तरह वो भी इसमें लिखते गए। तो ये मज़मून लिखते थे हिंदुस्तान या उससे पहले के हालात वाक़यात के बारे में मज़मून निगारी उससे शुरू हुई। तो ज़िमन में लिया गया हुआ, यानी किसी एक पॉइंट पे एक तफसील में लिखा हुआ और उसके इर्द गिर्द जितने भी इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं उनको कंप्लीट किया जाए, कवर किया जाए तो उसको मज़मून कहेंगे। मकतूब निगारी है, लुग़वी मानी जो है मकतूब निगारी का लिखा गया या लिखा हुआ, और इसी तरह आम तौर पर जो है मकतूब से मुराद ख़त लिया जाता है। मकतूब यानी ख़तूत निगारी जो है वो उसको कहते हैं जो एक दूसरे को ख़त व किताबत के ज़रिए जो बातचीत करते थे उसको मकतूब निगारी कहते हैं। और अभी चूँकि मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, ईमेल या मैसेजिंग का काम बहुत ज़्यादा चलता है, लेकिन पास्ट में जो है माजी में अगर बात करें तो मकतूब निगारी को एक बहुत ख़ास दर्जा हासिल था और इसको जो है वो आधी मुलाकात समझा जाता था। आगाज़ जो इसका बाकायदा है मकतूब निगारी का वो मिर्ज़ा गालिब से हुआ और उर्दू मुअल्ला और हदूद हिंदी जो मकतूब निगारी का जो पहला संग मील है।
तंज़ व मिज़ाह, अगर देखा जाए तो तंज़ व मिज़ाह जो है इसका मतलब है कि हंसने हंसाने की नीयत से जो नसरी पहलू में लिखना है उसको तंज़ व मिज़ाह कहते हैं। यानी कि इंसान जो है वो अगर उसको कोई बात बुरी लगती है तो उसको दुख होता है। कुछ ऐसे कुदरत के मज़ाहिर हैं जो अगर वो होते हैं तो वो हंसने पर मजबूर हो जाता है। तो इस तरह से फ़नी पहलू में या हंसने हंसाने की नीयत से उस मिजाज में लिखना तंज़ व मिज़ाह कहलाएगा। इसका बाकायदा आगाज़ भी जो है मिर्ज़ा गालिब ने किया। तो उर्दू नसरी पहलू के लिहाज से जो है वो तकरीबन हमने आज सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया है और इन्हीं में से जो है अगर वन पेपर के लिहाज से पेपर में mcqs आया तो इन्हीं में से आएगा। तो ये आपने डिफरेंट टाइप्स और इसको साथ साथ नोट करते जाना और इनको देखते जाना। अगर आप देखें तो pms के लिहाज से भी आपका एक टॉपिक जो है वो कवर हुआ है। तो आई होप आपको इसकी जो है वो समझ आ गई होगी। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।